तो भाई Undertaker के करेर में बहुत सारे, लिटरली बहुत सारे करेक्टर हैं और इसके लिए कावसाय लोग उन्हें पसंद बिसी वज़े से करते हैं कि भाई क्या भाई करेक्टर है, क्या अब मस्त बंद है, उस बंदे को दर्द नहीं होता, उस बंदे के बाद सितनी सारी पावर रहा ना, WWE में, उस मैं फिक्स कर दो अपने चैनल पे, कि अगर किसको भी Undertaker से लेटिट को भी वीडियो देखना है, उस सबसे पहले जाके वाली वीडियो देखना है, तो भाई, मैं आज बात करूँगा, उन 11 करेक्टर के बारे में, जो Undertaker के करेर में रहे हैं 30 साल तक, और बेसके लिए क्या करेक्टर की मेंटालेटी होती थी, क्या करेक्टर इसकी पावर्ज होती थी उस चैनल पे अगर बेसके लिए उनकी मेंटालेटी चेंज हुई, जब करेक्टर चेंज हुए, तो भाई, अगर आप एक Undertaker फैन हो, तो आप वीडियो को प्लीज एंड तक दे और यह कहा जाता था, उस करेक्टरे पास ऐसी सूपर नेच्छल पावर्ज है कि वो इनवर्णरेबल है, उसको कुछ पेन ही नहीं हो सकता, तुम इस पर कोई भी यहां पर मूव लगा तो, तुम उसको किसी भी तरीके का स्लैम लगा दो, उसको पेन इसले नहीं हो सकता, क् बंदे को दर्द ही नहीं हो रहा, बंदा क्या सूपर नेच्छल चीज़े कर रहा है, तो इस वेले से वाला क्रेक्टर बहुत ही डुआ था उस टैम पे, और यह कहा जाता है वाला क्रेक्टर चाहता था, 1990 से लेके 1996 था, जब यहां पर 1996 में Royal Rumble में, योको जोना नाम के रेस जो कि आज बिसके लिए टेडी बी यसी जूनेर के वाला क्या उन्हों का उन्हों ने बिसके लिए अपना एक अंडर्टेकर यहां पे इंड्रिडूस करते हैं जिसका नाम एक्चल में ब्राइन ली था, जो कहते था कि यह अंडर्टेकर आसली वाला लेकि उसी टाइम समसल ने मैनकाइंड को लिटरली दफना दिया, हरा दिया, लेकिन हमें दिखा देता है, 1996 के आसपस उनका बिसके लिए एक बरीड अलाइव मैच होता है, इन यॉर हाउस में, तो यह कहा जाता है कि अंडर्टेकर किसी तरीक से जीत तो गए थे, लेकिन एनबे सारे समने मिलके मै अंडर्टेकर को दफना दिया, तो और यह कहा जाता है, उस टाइम पे 1996 में उस वाले करेक्टर की भी डेथ हो गई थी, लेकिन उसके बाद टाइम बीचता गया, और उसके बाद अंडर्टेकर का एक बिया पर भाई का इंटर्डूस कर दिया गया, पॉल बेर ने हमें अंडर्टेकर की और वह अला करेक्टर जो था विसके लिए पनी लाइट्स थो कर सकता है, निकाल सकता बहुत से रही और पावर कर सकता है, माइन मैलो प्लेट कर सकता था, वक्त बीतता जारत था था यहां पर केन को भी रा दिया तो बहुत सारी और सूपर शार पो वो बहुत खरार ताइम आने वाला और हम WWF पर कंट्रोल कर लेंगे यह ऐसे भी खा जाता था कि उस टैम पर WWF यह वाली स्टोर लाइन यहां पर इंस्पार कर थी लेकिन उस टैम पर बेसके लिए अंडेटेकर की इंजरी होगी थी और उस लेसे उनको आफ जाना पड़ेगा था यह करेक्टर चला था जैनवरी 1999 से लेके सप्टेंबर 1999 तक अब बेसके लिए डव्य व्य की समझ आ चुकी थी हुए अंडेटेकर का डिमॉनी वाला करेक्टर देख हैं लोग को सकता है elevated powerbomb कहा जाते है उस वाली stolen में आपे सारा भी आ जोगी ती जो उनकी wife थी उनका बिसके लिए टाटू भी था उनके आपे गले पे बहुत सारी ने-ने stolens हमें दिखायते थी थी वह बाइक पर आते थे बहुत कूल लगते थे वह लेकिन जब वहला character ख़तुमा 2001 में तो उसके बाज जो character शुरू हा ना वो basically मेरा आज तका फेवरेट है यह character था बिग इवल का अगर आप यहां पर आप जान सको के बाई दोना character में क्या फ़र्ग है तो आपको पता चलेगा बिग इवल वाला character कितना बढ़िया था यह basically वह अलट है थे जो Undertaker ऐसे मैं चूगे थे थे उनकी फियोड होई थे और जो भी आपको आज तकी बैडस वाली मुमेंट दिखाए देते ना Undertaker के कूल वाले character में वो सारी बीग वाले character की और basically इस टैम पे वो कहते थे बाई मेरा मन जो करेगा वो मैं करूंगा और actual में वो सच में बैडस लगते थे बाई मेरा दो one of the favorite character लेकिन हाई यह वाला भी जादा टाइम नहीं चला था बेसके लिए 2003 में बरीड लाइफ करता था केन ने उनको और वो बिसके लिए ऐसा हो जाएंगे कुछ भी नहीं करने वाले लेकिन यहां से शुरू होता उनका एक निया character अगला जो character था उससे बिसके लिए काफिसार लोग ने अंडरेगर को जाना शुरू किया था यह था बिसके लिए दा फीनॉम का character इसको बिसके लिए रसलिंग तम में कहते थे डैडमन hybrid यह देडमन hybrid इसले कहते था क्योंकि यह जो ट्रेंश कोड था ना यह बिसके लिए हमें दिखाता था कि इस तरीके से वह जो अमेर पावर जा चुकी थी उस वाले character के बास वह बिसके लिए लाइटिंग निगाल सकता है वह बहुत चीज़ें कर सकता है माइंड गेम्स खेल सकता है इस वाले टाइम पे बिसके लिए मेनिया 20 से लेके केन को हराने से लेके यहां पर उनने बहुत बड़े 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 नाम था लास्ट आउट लो इसको लोग कहते थे क्योंकि इसको कावसरी लोग कहते थे बिगनिंग ऑफ दा एंड मतलब उनके करेडिका जो एंड होने वाला था उसकी शुरूवात यहां से होती है यहां से लोग समझ चुके थे कवा अब यह पहले बात नहीं रही है क्यों ऑफ़ेस लिए उनकी जो एज वह बहुत साथ बढ़ चुकी थी बहुत साथ ओल्ड होने लग लग यह वाला पूरा जो टाम था चला था था तो दो सार आर से लेके 2013 जब इसके लिए पूरा टाम कंसिस्ट था बहुत सारे मैचिस शॉन माइकल्स के साथ बहुत सारे मैच्स गन्सलिंगर अब गन्सलिंगर क्यों कहते थे बिसके लिए इस वाले टाइम पे हमें दिखाए दिया था कि अंडरेटेकर यह लेजंडरी स्ट्रीक रेसल मेने वाले टूट चुके जब ब्रॉकलेस्टर उन्हें हरा दिया है इसना किस तरीकिस अंडरेटेकर वापिस आते है अपना रिकॉर्ड यह अब जारी रखता है ब्रे fridge को हराते हैं शैन मेंन को हराते हैं बहुत सार ओर लोगो हराते हैं यह वाला टाइम था चल चुक आता हो दा जब ऑस मैच होता है यह साथ और उस चैम हमें भे से बरी तरीकिस से हार शके है तो उनने अपने अपने हैट वगएर अपना कोट वगएर जो उनके कोट लेजनरी कोट आज तक चला है उसको उतार के वो जा रहे हैं और यह कहा जाता था कि Undertaker उसने पर रिटार हो गये थे हो जाएंगे लेकिन Undertaker ने ये चीज़ सोची ये चीज़ रियलाइस करी कि मेरा पर करेक्टर उनका करेर एंड होना ही था और वो वाला टाइम है 2020 में 2020 में जो उनका करेक्टर नया था इसको गहते थे अमेरिकन बैडस 2.0 लेकिन का वसा लोग इसको दे लास्ट राइड के नाम से भी जानते थे इस वाले टाम को यह वाला टाम हो था जब इसके लिए एज च वाला के अराम से अपनिया पर अपनी राइड पर निकल जाता है वह उनकी लास्ट राइड थी उसके बाद उनका करेर एंड हो गया था यह वाले करेर में इतनी लेजंडी मोमेंट्स आई ना बाई कि यह वाले करेर पर मैं जो वीडियो बनाते हुए अभी चल जा रहे है अगर आपको वीडियो चलेगे तो प्लीज वीडियो को आप लाइक करना और मुझे किस-किस टॉपिक वीडियो चे बरानी चाप प्लीज ने चे कमेंट में बता सकते हैं चैनल में पहले बड़ तो सब्स्राइब करते हैं मिलता है भाई लोग नई वीडियो में तब तक के बबाई